समाजबादी पार्टी अब जाती जनगरना के सहारे सत्ता रूर दल बीजेपी को घेनी के प्रयास में लगी हुई है। इसके लिए ब्लॉकिस्तर तक अभियान चलाने जा रही है जिसकी शुरुआत 24 फरवरी से प्रधानमंत्री के संसदिय छेत्र वरणसी से होने जा रही है। समाजबादी पिछडा वर्ग प्रकोष्ट की प्रधेश अध्यक्ष राजपाल कश्चिप ने बताया कि प्रतेएक जीलो में विदानसवा के ब्लॉकिस्तर पर संगोष्टी का प्रधम चरण 24 फरवरी से प्रारंभो कर 5 मार्च तक चलेगा। इसमें 24 और 25 फरवरी को वरणसी, 26 और 27 फरवरी को सोनभद्र, 28 फरवरी और 1 मार्च को मिर्जापुर, 2 और 3 मार्च को भदोही में संगोष्टियां होंगे। 4 और 5 मार्च को प्रियाग राज में इसका कारिक्रम का समापन होगा। राजपल कश्चप ने कहा कि समाजबादी पार्टी जातिय जनगणना कराये जाने की मांग पुर्जो और धंग से उठाती रही है। जातिवारक जनगणना के आंकणों से सरकार विकासकारियों के अलावा अननीती निर्धारन का कारे कर सकेगे। राजनितिक जानकारों की माने तो सपा ने जाती है जनगरना के मुद्दे के साथ लोगसवा चुनाप के लड़ाई को 80 बनाम वेस करार दिया है जिसमें 80 फीसदी दलित और OBC वर्ग है जबकि 20 फीसदी सवर्ण है सपा अब इस मुद्दे पर खुल कर खेल रही है ताकि पार्टी के साथ OBC और दलित वोटर जोड़ सके है वहीं पार्टी ने गाउं गाउं चाकर आंदोलन चेड़ने की रणनीती तयार की है जिसे BJP के मिशन 80 को जटका लग सकता है दिल्चस्प बात यह है कि अखिलेश यादब के इस मुद्दे पर UP के डिप्टे सियम के शपसाद मौरा भी अपनी सहमती जटा चुके हैं सपा जातिये जनगरना की मांग पुर्जोर धंग से उठाती रही है पार्टी का कहना है कि जाती वाद जनगरना से विविन जातियों के समवैदानिक अधिकार सुरक्षित हो सकेंगे और सभी को उनके संक्या के अनुसार हक और सम्मान मिलेगा हलंकि इस कवायत के पीछे एक बड़ी वज़े पिछले और दलित वोटों को अपने पाले में करना है रामचरित मारस विवाद के बाद अब सपा जाते हैं जनगरना के मुद्दे को तेजी से आगे बढ़ा रही है इस अभियान के जरिये पार्टी की नजर 2024 के लोगसवा चुनाब पर है अगर मुस्लिम और यादव वोटों के साथ पिछली जातियां भी साथ आती हैं तो चुनाब में परणाम कुछ अलग हो सकते हैं मान जाता है कि 2022 के विधान सवा चुनाब में सपा को यादवों और मुस्लिमों के साथ ओविसी बोट भी बड़ी संख्या में मिले इसी का नतीज़ था कि करीब 10 प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ सपा का वोट प्रतिशत 32 प्रतिशत हो गया अब सपा चाहती है कि इस मुद्धे को आगे बढ़ा कर कुर्मियों और पिछड़ा वर्ग की दूसरी जातियों को चोड़ा जा सके हाली में गठेत सपा की नई कार्यकारणी में इसका असर भी दिखा है राश्ट्री कार्यकारणी में यादव और मुस्लिम के साथ दलित और अतिपिछड़े वर्ग समुदाय को साधने की पूरी कोशिश की गई अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें